हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रीति। आज हमने बनाए हैं रवा appam, सूजी के appam. बहुत ही डिलीशियस होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, मुँह में जाते ही घुल जाते हैं। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। एक और चेक करके दिखाती हूँ। ये देखिए नीचे से क्रिस्पी होते हैं, यदि आप गर्मा गर्म खाएँगे तो। इसे बनाने के लिए मैंने आधी किलो सूजी ली है। सूजी मोटी हो पतली हो कोई इशू नहीं है। और 250 ग्राम मैंने यहाँ पे दही ली है, सूजी का हाफ दही ली है। और मिला लेंगे इसे, थोड़ा सा मिला लेंगे ताकि ग्राइंड करने में आसानी हो। और अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी जो है मैंने यहाँ पे ढाई सौ एम एल ही लिया है। आधा पानी मैं अभी ऐड कर रही हूँ, आधा हम ग्राइंड करते समय ऐड करेंगे। जब पीसने में थोड़ी दिक्कत होगी तो उस समय हम आधा पानी ऐड करेंगे। तो चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये ग्राइंड कर लिया है मेरे दोस्तों। और ये देखिए इसका जो बैटर है वो इस तरीके से चाहिए हमें, ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। तो जो पानी बचा हुआ था वो भी मैंने ऐड कर लिया है। और अब इसे हम शिफ्ट कर लेंगे दूसरे बाउल में। ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है दोस्तों कि बाउल जो है वो हमें थोड़ा बड़ा ही लेना है, क्योंकि हम इसमें इनो भी ऐड करेंगे तो उस समय इसमें झाग बनता है और ये कभी-कभी गिर भी जाते हैं यदि बर्तन छोटा हो तो, इसलिए हम बड़ा बर्तन लेंगे। कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए इस तरीके की मैंने रखी है। और इसको हम 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि सूजी को जो पानी एब्जॉर्ब करना होगा उसे ये फूल जाएगी सूजी। और इस तरीके का ये देखिए बैटर है, 15 मिनट बाद थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है। तो मैं अब ऐड कर रही हूँ यहाँ पे इनो। आधे किलो सूजी है तो उसमें मैं ऐड कर रही हूँ तीन इनो के पैकेट। फटाफट से हम तीनों पैकेट को ऐड कर लेंगे बैटर में। बना करके देखिएगा दोस्तों, बहुत अच्छा होता है, बहुत सॉफ्ट होते हैं। जिन लोगों के दांत नहीं है, यदि आपके घर में बड़े बुज़ुर्ग हैं उनको बहुत पसंद आएगा। मिला लेंगे अच्छे से और जैसे ही हम इनो डालेंगे मिलाएंगे वैसे हम एक तरफ से तवा रख लेंगे ताकि तवा जो है वो गर्म हो जाए और हम फटाफट से इसे बनाएं, क्योंकि इनो का जो फर्मेंटेशन है वो फटाफट में ही ज़्यादा अच्छे से काम करता है। तो ये मैंने यहाँ पे तवा रख लिया था। तवा जो है हमारा गर्म हो चुका है, मीडियम हॉट है तवा। और दो चम्मच मैंने यहाँ पे बड़ा चम्मच बैटर डाला है तवे पे और हाथ से, हल्के हाथ से बिल्कुल उसको मैंने फैलाया है, स्प्रेड किया है। आप चाहे तो तवा यदि आपका छोटा है, हल्का है तो तवे को आप थोड़ा सा हिला डुला सकते हैं ताकि वो इक्वल लेवल पे आ जाए। तो ये देखिए कितनी जल्दी से इस पर बबल्स आने लगे हैं। ये बबल्स जो आ रहे हैं इनो के कारण आ रहे हैं और जो दही है इसमें तो उसके कारण इसमें फर्मेंटेशन हो रही है, उसके कारण से इसमें बबल्स आ रहे हैं। किनारे से देखिए पूरा ये ड्राई होने लगा है। एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगता है इसे बनने में है। गैस का फ्लेम जो है हमें इस टाइम पे सिम रखना है। पहले जब हमने तवा गर्म किया था तो उस टाइम गैस का फ्लेम जो था मीडियम हॉट था और जैसे ही हम इसे पोर करेंगे बैटर को तो हम गैस का फ्लेम सिम कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये बन रहा है।
थोड़ा सा बीच में रह गया अभी कच्चा। तो ये देखिए, ये भी ड्राई होने ही वाला है। तो ये हमारा जो अप्पम है वो कुक हो चुका है। यदि दोस्तों आप गरम गरम खाएँगे तो इसका जो नीचे जो बेस है वो क्रिस्पी रहता है और ऊपर से बहुत सॉफ्ट होता है। यदि आप इसको आधे घंटे बाद खाते हैं तो फिर ये नीचे से क्रिस्पी नहीं रह जाता, वो भी सॉफ्ट हो जाता है, तब भी अच्छा लगता है, बट अभी इस टाइम में क्रिस्पी रहता है। यदि आप इसे बनाएँ और गर्मा गर्म प्लेट में सर्व करें तो खाने वाले को तो मज़ा ही आ जाए। तो एक दूसरा और बना के दिखा देती हूँ। वही दो चम्मच मैंने दोबारा तवे पे डाला है। गैस का फ्लेम जो था मीडियम हॉट कर लिया था। जैसे ही मैंने इस पर डाला है तो गैस का फ्लेम मैंने अब सिम कर दिया है और इसे हम कुक होने देंगे सिम फ्लेम पे। तो ये देखिए ये भी रेडी हो चुका है और ये भी बन चुका है। इतने बैटर में दोस्तों हमारे अप्पम जो है तेरह से चौदह बने थे आधे किलो सूजी में, ढाई सौ ग्राम दही, ढाई सौ एम एल पानी, तीन उन्होंने को पैकेट हमने इसमें ऐड किए हैं। तो इतने में हमारे तेरह से चौदह अप्पम बन के तैयार हुए थे। ये भी बन चुका है। ये देखिए ऊपर से बहुत ही सॉफ्ट और नीचे से क्रिस्पी। यदि आप इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं तो ये क्रिस्पी रहेगा, अदरवाइज़ ये सॉफ्ट हो जाते हैं। तो ये तो दोस्तों मैं तो इसे इंजॉय करने वाली हूँ नारियल चटनी के साथ में। सांभर भी बना था बट मुझे नारियल चटनी के साथ में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और आप इसके साथ आलू भी बना सकते हैं, जो मसाला आलू होता है डोसा के साथ, बहुत टेस्टी लगता है। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.